दोस्तों बात करते हैं आज सोनी का स्मार्ट TV जो कि X75L है और यहाँ पर बात करेंगे, बहुत सारे लोगों ने पूछा कि यार 2022 में जो है X75K जो वर्जन है वो लिया जाए या नया वाला लिया जाए, क्योंकि प्राइस यहाँ पर आपको लगभग लगभग सिमिलर देखने को मिलेंगे। तो आज टोटली हम डिफ्रेंशिएट करेंगे कि कौन सा प्रोडक्ट आपको लेना चाहिए। सबसे पहले डिज़ाइन की बात करते हैं तो मैंने कई बार वीडियो में बताया कि जो डिज़ाइन होते हैं सोनी के स्मार्ट TV के वो प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी में मिलते हैं, मतलब काफ़ी अच्छी जो है उसमें बिल्ड क्वालिटी मिलती है और डिज़ाइन काफ़ी अच्छे होते हैं फ्रंट से भी और बैक साइड से भी, और स्टैंड जो होते हैं वो भी प्रीमियम फिनिश में आपको दिखाई देते हैं। थोड़े से बेजल्स अगर दूसरे TV में देखें थोड़े से आपको दिखते हैं, हो सकता है स्ट्रेंथ की वजह से हो, बट वो भी काफ़ी अच्छे देखने में नज़र आते हैं। तो यहाँ पे ये डिज़ाइन फैक्टर चाहे पुराने में देखिए या नए में सिमिलर सिमिलर आपको देखने में नज़र आएंगे। अगर दोनों को साथ में रख दिया जाए तो आप पता नहीं कर पाएंगे कि पुराना कौन सा है या नया कौन सा है। पीछे की साइड आपको जो है स्क्वायर शेप जो कुछ पैटर्न्स नजर आते हैं जो कि बहुत ही कमाल के। दोस्तों यहाँ पे साइजेस की बात करें तो वही 43, 50 इंच, 55, 65 इंच वाले मॉडल हैं, चाहे आप नया ले लीजिए या पुराना मॉडल ले लीजिए। दोस्तों यहाँ पे पिक्चर प्रोसेसिंग की बात करें तो दोनों ही TV 4K पैनल पर चलते हैं। 60 हर्ट्ज या 50 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट कह सकते हैं कि आपको दोनों में ही देखने को मिलेगा। HDR10 जैसे फीचर मिलेंगे, HLG जैसे फीचर आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। 4K X1 प्रोसेसर आपको दोनों में ही देखने को मिलेगा। लाइव कलर टेक्नोलॉजी जैसे फीचर आपको देखने को मिलेंगे। 4K X Reality Pro जैसी टेक्नोलॉजी भी मिलेंगी जो कि काफ़ी अच्छे से कलर कॉन्ट्रास्ट वगैरह करते हैं। दोस्तों इसमें डायनेमिक कॉन्ट्रास्ट एनहेंसर जैसे ऑप्शन मिलेंगे जिसमें कि कॉन्ट्रास्ट जो बहुत बेहतर हो जाए। दोस्तों यहाँ पे मोशन फ्लो XR 200 जो है मिलेंगे जो कि 50 हर्ट्ज पर चलेंगे। और यहाँ पर डिफरेंस यही हो जाता है कि जो 75 है, 64 है या समथिंग है उनमें आपको 100 मिलता है, यहाँ पे 200 XR मिलता है। जो मोशन फ्लो है, जो मोशन रेट है, काफ़ी स्मूथ। आप जो है अगर बहुत हाई स्पीड वाली कुछ इमेज देख रहे हैं, मूवी देख रहे हैं जैसे स्पोर्ट्स वगैरह, तो वो बहुत ही स्मूथ और क्रिस्टल क्लियर नज़र आते हैं। तो यहाँ पे वो टेक्नोलॉजी आपको मिल जाएगी। तो दोनों में ही सिमिलर आपको फीचर देखे तो मिलते हैं। दोस्तों दोनों में ही आपको लाइट सेंसर या डॉल्बी विजन जैसे ऑप्शन नहीं मिलते क्योंकि वो हाई एंड X80K में मिलते हैं या X80L में मिलते हैं। साउंड की बात करें तो दोनों में ही 10 10 वॉट्स साउंड आउटपुट मिलेगी डॉल्बी ऑडियो के साथ। दोस्तों ओपन बफल स्पीकर होंगे, काफ़ी अच्छी क्वालिटी के साउंड होती है। 20 वॉट्स में भी बफल स्पीकर के कारण काफ़ी क्रिस्टल क्लियर आपको जो है साउंड सुनाई देती है। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे प्रोसेसिंग पावर, तो दोनों ही TV में 16 GB इंटरनल मेमोरी मिलेगी। रैम का यहाँ पर नहीं बताया जाता है सोनी की तरफ से, तो हम रैम के बारे में बात नहीं करेंगे। तो दोनों TV सिमिलर है, गूगल TV पर चलेंगे, एंड्रॉइड 11 के साथ आएंगे, गूगल वॉइस असिस्टेंट आपको मिल जाता है और यहाँ एलेक्सा बिल्ट इन आपको मिल जाता है, एप्पल एयरप्ले टू किट मिल जाती है जो कि आईफोन से कास्ट कर सकते हैं, तो सारे कनेक्टिविटी ऑप्शन मिलते हैं, स्मार्ट रिमोट मिलता है, तो काफ़ी कम कीज़ के साथ आप, बट जो नॉर्मली दूसरे ब्रांड के TV हैं उनसे थोड़ी ज़्यादा कीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अगर देखें गेमिंग फीचर के, तो यहाँ पे X75K में आपको गेमिंग फीचर के नाम पर कुछ नहीं मिलता, बट यहाँ पे नए वाले में आपको प्ले स्टेशन 5 के लिए कुछ फीचर मिल जाते हैं, जैसे ऑटो टोन मैपिंग जो है, S D R tone mapping, S D R gaming आप उसमें कर सकते हैं, जिसमें कलर बहुत अच्छे से होते हैं। ऑटो जर्न मोड, यानी कि आप स्विच करते हैं मूवी से या TV से गेम में तो इजीली स्विच हो जाता है। और भी आपको कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे, ऑटो लो लेटेंसी मोड जैसे ऑप्शन आपको नए वाले ऑप्शन मिलेंगे X75L में। के में आपको ये फीचर मिसिंग है, एक बड़ा डिफरेंस यहाँ पर नजर आता है। कनेक्टिविटी की बात करें, डुअल बैंड वाईफाई यहाँ पर मिलेगी, 3 HDMI पोर्ट मिलेगी। अब यहाँ पे जो X75K है वहाँ पे 2.0 HDMI पोर्ट मिलती है, जबकि नए वाले में 2.1 मिलती है। ARC सपोर्ट मिल जाती है। अब 2.1 जो है HDMI होना काफ़ी अच्छा होता है, चाहे आप डॉल्बी एटमॉस साउंड बार लगाएं, प्ले स्टेशन खेलें, उसके लिए बहुत ही परफेक्ट है। ऑटो लो लेटेंसी मोड यहीं पर सपोर्ट करेगा। 2 USB पोर्ट दोनों में मिलेंगी, ईथरनेट पोर्ट, ब्लूटूथ 5.0 सब आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। तो काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। दोस्तों डिफरेंस की बात करें, यहाँ पर दोनों में इतना ही डिफरेंस है कि आपको एक तो गेमिंग मोड मिल जाते हैं HDMI 2.1, तो यहाँ पे ये एक डिफरेंस आपको मिलता है, तो यहाँ पे ये ऑप्शन आपको मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे प्राइस की बात करें तो 43 इंच का आपको लगभग 48,500 रुपीज़ का पुराना वाला मॉडल मिलेगा, जबकि नया मॉडल आपको 48,440 रुपीज़ का मिलेगा। तो यहाँ पे सोचने वाली बात ही नहीं है कि आपको नया मॉडल ही लेना है। यहाँ पे अगर प्राइस सेम है तो अगर प्राइस पुराने वाले के कम मिलते हैं और आपको गेमिंग वगैरह से कोई मतलब नहीं है तो आप उसको ले सकते हैं। और प्राइस भी कितने कम होने चाहिए, 4 से 5 हज़ार रुपये अगर कम में मिलता है तब वो लेना चाहिए, क्योंकि इसकी जो मोशन फ्लो टेक्नोलॉजी है काफ़ी अच्छे से प्रेजेंट होती है इसमें। X74K या L से करें तो यहाँ पे 200 मोशन, वहाँ पे 100 मिलता है, तो यहाँ पे एक बड़ा डिफरेंस 674 से भी यहाँ पे आ जाता है, तो तब इसका लेना बनता है। 50 इंच का बात करें तो लगभग आपको जो नया वाला है वो 60,500 रुपीज़ में मिलेगा, जबकि पुराना वाला 62,000 के समथिंग मिलता है, तो वो ज़्यादा है। तो वो भी आपको यही वाला लेना, मतलब X75L लेना है। तो बाकी प्राइस आप देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो आपको मेरे हिसाब से इस प्राइस पॉइंट पे जो अभी चल रहा है वो तो नया वाला लेना, प्राइस अगर कम हो जाते हैं तो वो आप लेटेस्ट प्राइस लिंक है वहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो तब आपको पुराना वाला मॉडल तब लेना है जब उसके प्राइस काफ़ी कम आपको दिखे, वरना आपको नया वाला लेना है। यहाँ पे सारी की सारी प्रॉब्लम मैंने आपको जो है यहाँ पे क्लियर कर दी। आई होप अब आपको समझ में आ गया होगा कि नया वाला आपको 75L लेना है या 75K लेना है। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है कमेंट में लिख के पूछिए। थोड़ा ऊपर आएंगे सब्सक्राइब बटन है उसको सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और हमें इंस्टा ट्विटर पर फॉलो कर सकती है। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much, धन्यवाद।